नमस्कार दोस्तों, प्रीति किचन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं रजगिरे का फलहारी हलवा। वैसे तो आपने हलवा बहुत बनाया होगा, लेकिन आज हम जिस ट्रिक ट्रिक से और जिस मेथड से बनाएंगे ना, हमारा हलवा एकदम खिला खिला बनेगा, एकदम दानेदार रवादार बनेगा। अक्सर जब हम कोई भी हलवा बनाते हैं तो वो कई बार दांतों में चिपकता है, गले में अटकता है। तो आज हम जिस ट्रिक से हलवा बनाएंगे ना, तो ना वो दांतों में चिपकेगा ना वो गले में लगेगा। तो चलिए फटाफट से देखते हैं इसको कैसे बनाना है। एक पैन लेंगे और उसमें डाल देंगे एक चम्मच भरकर शुद्ध देसी घी। आप इस यहाँ डालडा और शुद्ध घी दोनों को मिक्स कर सकते हैं। एक कटोरी रसगिरा लिया है, रसगिरे का आटा, और इसको हमें बिल्कुल लो फ्लेम पर बहुत आराम से सेकना है। इसमें जो गुठलियाँ पड़ती जाएंगी शुद्ध घी के कारण, तो हम इसको धीरे धीरे फोड़ते जाएंगे। गैस का फ्लेम हमें बिल्कुल लो रखना है, मीडियम या हाई फ्लेम पर बिल्कुल नहीं पकाना। ये एक तो वैसे भी बहुत जल्दी धुआं छोड़ देता है और मीडियम या हाई फ्लेम पर ये एकदम से सिक जाएगा जल्दी। हमें इसको बहुत आराम से सेकना है, जिससे इसमें सौंधा बना जाएगा और ये बहुत अच्छा खाने में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इसका। तो इस पूरे प्रोसेस को हम बिल्कुल लो फ्लेम पर ही करेंगे और स्पैचुला या झरिया से इस तरह दबा दबा कर बहुत हल्के हाथ से हम इसकी गुठलियाँ भी फोड़ते जाएंगे और इसको लगातार चलाते रहेंगे। इसको बीच में बिल्कुल नहीं छोड़ना है, वरना ये बहुत जल्दी जल जाएगा। तो इस तरह से हम ये सारा हलवा सेक लेते हैं। हलवा हमारा जैसे जैसे सिकेगा तो ये आपस में चिपकता जाएगा, एक जगह इकट्ठा होने लगेगा, क्योंकि इसमें घी मेल्ट हो जाएगा और ये बहुत अच्छे से सिक कर तैयार हो जाएगा। अब ये थोड़ा थोड़ा धुआं छोड़ने लगा है। अगर आपको लगे कि आपकी कढ़ाई ज़्यादा गर्म हो गई है बिल्कुल लो फ्लेम पर भी, तो आप थोड़ी देर के लिए गैस का फ्लेम बंद भी कर सकते हैं, लेकिन इसको चलाना मत छोड़िए, बिल्कुल लगातार हम इसको चलाते रहेंगे। इसको हमें हल्का बिल्कुल लाइट गोल्डन ब्राउन करना है, जिससे इसका कलर सिकने के बाद बहुत अच्छा आएगा। अब गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा धुआं छोड़ने लगा था, लेकिन हम इसको बिल्कुल लगातार चलाते रहेंगे। इसका कलर भी एकदम परफेक्ट हो चुका है। अभी भी हमारी कढ़ाई गर्म है, इसलिए हमें इसको लगातार चलाना है, नहीं तो ये नीचे से थोड़ा खरा हो जाएगा, जल जाएगा। तो ये अब हमारा अच्छी तरह से सिक चुका है, तो इसको एक अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। और सेम कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा शुद्ध घी डाला है, छोटी दो चम्मच। और इसमें हम कुछ ड्राई फ्रूट्स लेंगे, तो मैंने यहाँ काजू और बादाम लिए हैं, इनको लंबा लंबा ही काट कट किया है। आप चाहें तो काजू बादाम या जो ड्राई फ्रूट्स ले रहे हैं आप वो पहले भी सेक कर रख सकते हैं। बिल्कुल लो फ्लेम पर हमने अपने ड्राई फ्रूट्स को सेक लिया है, ये अच्छी तरह से सिक चुके हैं।
इस टाइम मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है और जो हमने रसगिरे का आटा सेका था वो इसमें डाल देंगे और अच्छी तरह से एक बार मिला लेंगे। मेज़रमेंट के लिए आप सेम कटोरी का यूज़ कीजिए। सेम कटोरी से मैंने लिया है आधा कटोरी चीनी। आप इसकी क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, वैसे ये परफेक्ट मेज़रमेंट है। अब हम गैस का फ्लेम ऑन कर देते हैं। गैस का फ्लेम हमें बिल्कुल लो रखना है। सेम कटोरी से मैंने डाल दिया है इसमें दो कटोरी पानी और इसको अच्छी तरह से हमें चलाना है। स्टार्टिंग में हमें इसमें थोड़े से लंग्स दिखेंगे, लेकिन ये जैसे जैसे गर्म होगा, मेल्ट होता जाएगा तो ये परफेक्ट हो जाएगा। ये देखिए एकदम लिक्विड हो चुका है, लेकिन हमें इसको, इस पूरे प्रोसेस को बिल्कुल लो फ्लेम पर ही करना है ताकि हमारा हलवा एकदम खिला खिला परफेक्ट और दानेदार और बहुत अच्छे कलर का बनेगा। इसको लगातार हम चलाते रहेंगे। जैसे जैसे ये गर्म होगा, जैसे जैसे इसमें उबाल आएगा, ये सिकता जाएगा और एकदम धीरे धीरे करके गाढ़ा होता जाएगा। हम इसको लगातार चलाते रहेंगे। ये देखिए ये एकदम से गाढ़ा हो गया है, लेकिन कई लोग इस, इसी स्टेज पर गैस बंद कर देते हैं कि हलवा सिक गया है, लेकिन अभी हमारा हलवा नहीं सिका है। अभी इस स्टेज पर आप बंद कर देंगे तो यही हलवा हमें गले में फंसता है, लगता है और दांतों में चिपकता है। इसके बाद ही सही प्रोसेस स्टार्ट होता है। हम इसकी अब जितनी सिकाई करेंगे ये उतना ज़्यादा बढ़िया टेस्टी बनेगा, खिलादार बनेगा। इसको हम लगातार चलाते रहेंगे लो फ्लेम पर और इसकी भुनाई बहुत अच्छे से करना है हमें, बहुत आराम से करना है। गैस का फ्लेम हाई या मीडियम नहीं करिए, लो फ्लेम पर ही हम इसको सेकते रहेंगे। ये धीरे धीरे हमें एकदम थोड़ा रसीला सा लगेगा, इसमें थोड़ा घी दिखने लगेगा। आप देख सकते हैं पैन में बहुत हल्का मामूली सा घी दिख रहा है क्योंकि हमारा हलवा बहुत अच्छे से सिक रहा है। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए हल्के से बबल्स दिख रहे हैं ना, इसका मतलब हमारा हलवा बहुत अच्छे से सिक रहा है। और जब हम इसको पलटेंगे तो ये देखिए आपको हल्का सा झाग वाला घी दिखेगा। ये देखिए, इसका मतलब हमारा हलवा बहुत अच्छे से सिक चुका है। बहुत अच्छा कलर भी आया है, दिखने में भी बहुत दानेदार लगने लगा होगा आपको। तो इस प्रोसेस को करने से हमारा हलवा बिल्कुल मुंह में नहीं चिपकेगा, गले में नहीं अटकेगा। गैस का फ्लेम मैंने अब बंद कर दिया है, लेकिन अभी हमारी कढ़ाई गर्म है तो हम इसको लगातार चलाते रहेंगे। और इस तरह से आप ज़रूर हलवा ट्राई कीजिए। रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। अब सर्विंग बोल में हम इसको डाल देते हैं। तो फटाफट से हमारा रसगिरा का फलहारी हलवा बनकर तैयार है। आप इसको दो से तीन दिन के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो उसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।